हेलो, नमस्कार, प्रणाम, राम राम, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel GUGAN JANGIR maths पे, जहां मिलता है आपको BSc, MSc, first grade, second grade से रिलेटेड जीनियन कंटेंट्स, मैथमेटिक्स से रिलेटेड। तो आज अपने स्टार्ट करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपको BSc और BSc BEd जो स्टूडेंट्स हैं उन सब के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही है, साथ ही साथ दो स्टूडेंट अभी सेकंड ग्रेड या फर्स्ट ग्रेड की प्रिपरेशन जो कर रहे हैं या जिनका एम है कि उनको फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड जॉब लगना है, तो उन सब के लिए इक्वल रूप से इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा beta function and its properties. ठीक है, तो अपने आज सबसे पहले बीटा फंक्शन क्या होता है और उसकी कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे और उस पर जो क्वेश्चंस बनते हैं उनके बारे में अपने जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक बीटा फंक्शन के बारे में। तो सबसे पहले जो बीटा फंक्शन है, अपने बात करते हैं बीटा फंक्शन की डेफिनेशन क्या होती है। सबसे पहले अपने बीटा फंक्शन की डेफिनेशन के बारे में पढ़ेंगे कि इसकी डेफिनेशन क्या है, कि बीटा फंक्शन होता क्या है। ठीक है, तो आपको सबसे पहले इसकी डेफिनेशन ध्यान रखनी है। इसकी डेफिनेशन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि M and N are positive integers. इसके अंदर सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि दो धनात्मक पूर्णांक एम और एन के लिए, ठीक है, एक डेफिनेट इंटीग्रल निश्चित समाकलन जीरो से वन एक्स की power m minus one, one minus x की power n minus one d x, ये जो डेफिनेट इंटीग्रल है इसी को अपने क्या कहते हैं, बीटा फंक्शन कहा जाता है और इसको डिनोट किया जाता है बी एम एन इस तरह से, और इसे बोला जाता है बीटा एम एन। ठीक है, तो यहाँ पे आपको सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ध्यान रखनी है कि एम और एन जो है वो क्या है, पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, धनात्मक पूर्णांक एम और एन के लिए एक डेफिनेट इंटीग्रल यानी निश्चित समाकल जीरो से वन, लिमिट क्या रहेगी, जीरो से वन एक्स की power m minus one, one minus x की power n minus one d x, ये आपका क्या कहलाता है, बीटा फंक्शन कहलाता है। और इसको अपने डिनोट करते हैं किसके द्वारा, बी एम एन या बीटा एम एन इसको कहा जाता है। ठीक है, आप इसमें ध्यान दीजिए कि आपको जहां भी आप में वेरिएबल दिखाई दे रहा है, यहां भी एक्स है, यहां भी एक्स है और एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो रहा है, तो आपका यहाँ पे वेरिएबल कुछ भी हो सकता है, तो ये बीटा फंक्शन ही कहलाएगा। जैसे अपन ने मान लीजिए इस तरह से आ गया, एक वेरिएबल अपन ने चेंज कर दिया जीरो से वन वाई की power m minus one, one minus y की power n minus one d y, तो ये भी हमारा क्या होगा, बीटा एम एन ही होगा, क्योंकि हमारे पास वेरिएबल जो है वो हर जगह पे चेंज हो जाता है। फिर ये x के लिए डिफाइन कर दिया अपन ने, ये किसी अन्य वेरिएबल y के लिए डिफाइन कर दिया, यानी जो भी वेरिएबल आएगा, ठीक है, यहां भी सेम, यहां भी सेम, और उसी के रिस्पेक्ट में आपका ये डेफिनेट इंटीग्रल होना चाहिए, लिमिट जीरो से वन, तो ये जो है वो आपका क्या कहलाता है, बीटा फंक्शन कहलाता है, इसको बीटा एम एन कहा जाता है।
ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ये बीटा फंक्शन का हमारे पास क्या है, डेफिनेशन है, जो कि m और n के धनात्मक मानों के लिए क्या होता है, परिभाषित होता है। क्लियर, ये बीटा फंक्शन की डेफिनेशन अपन ने पढ़ ली। इसके बाद अपने बात करते हैं बीटा फंक्शन की कुछ प्रॉपर्टीज हमारे पास आती हैं। अब इसमें जो क्वेश्चन अपने आएंगे उनको किस तरह से अपने बीटा एम एन की फॉर्म में बनाएंगे। क्वेश्चन एक एग्जांपल अपने क्वेश्चन का भी मैं आपको लिखवा देता हूं। इस तरह से इसमें क्वेश्चन आते हैं जीरो से वन, सिंपल क्वेश्चन जो आएगा, सबसे सिंपल क्वेश्चन की बात कर रहा हूं। जैसे ये आ गया एक्स की घात चार वन माइनस एक्स की घात तीन d x, find the value in the form of beta function, यानी बी एम एन की फॉर्म में इसका मान ज्ञात कीजिए। तो अपने पास इससे हमने कंपेयर करेंगे, यहाँ पे कितना फोर है, यहाँ पे क्या होना चाहिए एम माइनस वन, एम क्या है, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है। तो m यहाँ पे अपने इसको क्या लिख सकते हैं, जीरो से वन एक्स की power five minus one and one minus x की power four minus one d x, ठीक है। थ्री था तो फोर माइनस वन, तो यानी ये हमारा क्या बन जाएगा बीटा फाइव फोर, यानी किसके इक्वल आ गया हमारे पास, बीटा फाइव फोर के इक्वल आ जाता, ठीक है। तो इस तरह से अपने क्या है किसी भी बीटा फंक्शन को डिफाइन करते हैं और क्वेश्चन को बीटा एम एन की फॉर्म में अपने लिख पाते हैं। इजी फॉर्म था, कुछ और क्वेश्चन भी अपने लेंगे लेकिन वो बाद में। अब चलते हैं अपने इस बीटा फंक्शन की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, उन प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ते हैं। पहली प्रॉपर्टी जो है उसके बारे में अपने चर्चा करते हैं कि वो प्रॉपर्टी यहाँ पे क्या होने वाली है। देखिएगा, फर्स्ट प्रॉपर्टी की अपने बात करेंगे। ये बीटा फंक्शन की डेफिनेशन थी। जो भी चीज आपको समझ नहीं आए आप उसके बारे में कमेंट कर सकते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपकी उस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन दे दिया जाएगा। अगर किसी तरह की प्रॉब्लम आती है, वैसे आनी नहीं चाहिए क्योंकि इजी सा पार्ट अभी तक अपन ने पढ़ा है। तो अब अपने बात करते हैं बीटा फंक्शन की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में, ठीक है। पहली जो प्रॉपर्टीज है, ठीक है, बीटा फंक्शन की प्रॉपर्टी, पहली प्रॉपर्टी क्या है, पहली प्रॉपर्टी है बीटा एम एन इक्वल होता है बीटा एन एम के, ठीक है। बीटा एम एन का वैल्यू इक्वल होता है किसके, बीटा एन एम के, ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। अभी अपने डेफिनेशन पढ़ी बीटा एम एन की, देखिए प्रूफ कैसे करेंगे, बात करते हैं पहले प्रूफ करेंगे कैसे, उसके बाद अपने इस पे आते हैं कि प्रूफ होगा, ठीक है। तो बीटा एम एन क्या होता है, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ये क्या होता है, जीरो से वन एक्स की power m minus one, one minus x की power n minus one d x. अगर हम बीटा एन एम की बात करें तो ये तो हमारा क्या हो गया, बीटा एम एन हो गया, ठीक है। अगर बीटा एन एम की बात करें तो एम की जगह क्या आ जाएगा, एन, एन, एन की जगह हमें क्या मिलेगा, एम मिलेगा। तो फिर वो क्या होगा, देखिए जीरो से वन एक्स की power n minus one, one minus x की power m minus one d x, ये किसके बराबर होगा, बीटा एन एम के बराबर होगा। हमें सिद्ध करना है कि दोनों इक्वल हैं, यानी हम इसको लेकर के चलें और हम प्रूव कर दें कि इसका वैल्यू इसके इक्वल है, ठीक है, ये दोनों क्या है, सेम है, ये और ये अपने पास इक्वल, अपने को इनको प्रूव करना है। अब देखिए इनमें चेंजेस क्या है, चेंजेस क्या है, अगर हम ध्यान से देखें तो एक चेंजेस तो ये आ रहा है कि m की जगह n आ रहा है, n की जगह क्या आ रहा है, m आ रहा है, ठीक है, सिंपल चेंज ये है। दूसरा देखिए, दूसरा क्या हो रहा है, देखो वन माइनस एक्स की पावर n माइनस वन, यहाँ पे वन माइनस एक्स की पावर क्या है, m माइनस वन है, ठीक है, और यहाँ पे देखिए वन माइनस एक्स की पावर n माइनस वन या x की पावर n माइनस वन है, यानी सिंपली अगर हम देखें तो x के स्थान पे क्या आ रहा है, वन माइनस एक्स आ रहा है, ठीक है, x के स्थान पे क्या आ रहा है, वन माइनस, अगर आप x के स्थान पे वन माइनस एक्स रख दोगे ना तो वो अपने आप ही क्या बन जाएगा, दूसरा x बन जाएगा, x की पावर n माइनस वन आ जाएगा। रख के देख लो बोले, यहाँ x की जगह आप वन माइनस एक्स रख दो, x की जगह जैसे आप वन माइनस एक्स पुट करेंगे, यहाँ वन माइनस एक्स, यहाँ पे आप वन माइनस एक्स पुट करेंगे, माइनस है तो वो माइनस वन कैंसिल आउट होकर प्लस एक्स यानी x की पावर n माइनस वन बन जाएगा। क्लियर? यानी हमें क्या करना है, ये जो है इसमें एक सब्स्टिट्यूशन पुट करना होगा, ये जो डेफिनेटिव इंटीग्रल है इसमें अपने को एक प्रतिस्थापन रखना होगा। क्या हमें one minus x equal to यानी नया वेरिएबल कुछ लेना होगा, यानी उस वेरिएबल को हमें वन माइनस एक्स के इक्वल लेना होगा और फिर सब जगह पे वही वेरिएबल आ जाए और लिमिट सेम रहे तो फिर वो बीटा एन एम हो जाएगा। क्लियर? देखिए अब सिंपली अपने चलते हैं और वो सब्स्टिट्यूशन यहाँ पे लिख के आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सब्स्टिट्यूशन हमारा यहाँ पे क्या रहना है, सब्स्टिट्यूशन हमारा यहाँ पे प्रतिस्थापन जो है लेट y बराबर वन माइनस एक्स, यानी y इक्वल टू अपन ने क्या पुट कर दिया, वन माइनस एक्स पुट कर दिया। अगर y equal to one minus x आता है, देखो जब भी हम प्रतिस्थापन करते हैं डेफिनेट इंटीग्रल में लिमिट्स भी के मान भी चेंज होते हैं, तो लिमिट्स के मान देखिए यहाँ पे बदलेंगे। x का मान आप जीरो पुट करो, x का मान जीरो पुट करते ही y का मान क्या आएगा, one if x equal to zero, क्योंकि पहला जो हमारा बीटा एम एन जो हमने लिखा है वो x के रिस्पेक्ट में सोल्व हो रहा है, तो वहां लिमिट जो है वो x की है। जब x का वैल्यू जीरो तो y का वैल्यू देखिए क्या आएगा, y का वैल्यू आएगा बेटा वन, ठीक है, और x बराबर वन तो y का वैल्यू फिर क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, यानी यहाँ वन आएगी लिमिट और यहाँ क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और अपने dy का वैल्यू देखो, dy का वैल्यू क्या आएगा, वन का जीरो हो गया, यहाँ पे क्या आएगा माइनस डी एक्स, यानी dx का वैल्यू हमें क्या मिलेगा, माइनस dy मिलेगा। अब इस प्रतिस्थापन के अकॉर्डिंग हम इसको सोल्व करें तो लिमिट हो जाएगी वन से जीरो, x की जगह आपको क्या रखना है, <clears throat> x की जगह हम क्या रखेंगे, अब देखिए x इधर आ जाएगा वन माइनस वाई, ठीक है, x इधर आया, ये क्या हो जाएगा one minus y, one minus y की पावर m माइनस वन और वन माइनस एक्स, x की जगह फिर अपने को क्या रखेंगे one minus one minus y और इसकी पावर n माइनस वन और dx की जगह अपने रखेंगे minus d y. Clear? Simply अपने x की जगह पे जो भी प्रतिस्थापन अपन ने लिया वो वैल्यू हमने पुट की है। अब देखिए ये वन से जीरो है, यहाँ पे क्या है माइनस साइन आ रहा है। ध्यान रखिए जब भी अपने पास डेफिनेट इंटीग्रल होता है, डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टी होती है कि minus a to b F x d x बराबर होता है किसके, b to a f x d x के। यानी ये साइन जो है माइनस का चेंज हो जाता है प्लस में, जब हम अपर लिमिट को लोअर लिमिट और लोअर लिमिट को अपर लिमिट में क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं। तो यहाँ हमारे पास ये जीरो से वन है, ये क्या बन जाएगा, सॉरी वन से जीरो ये क्या बन जाएगा, जीरो से वन, और माइनस का जो साइन यहाँ पे मिलेगा वो किसमें चेंज हो जाएगा, पॉजिटिव में चेंज हो जाएगा। और फिर देखिए ये कैंसिल होगा, यहाँ पे क्या आएगा, वाई की पावर एन माइनस वन आ जाएगी और वन माइनस वाई की पावर एम माइनस वन आ जाएगा, और साथ में क्या आ जाएगा, डी वाई आ जाएगा। ये फॉर्मूला बन गया किसका, देखिए y की पावर एन माइनस वन, ठीक है, m की जगह n आ गया, वेरिएबल देखो सेम है, यहाँ भी y, यहाँ भी y, यहाँ भी y, तो ये भी क्या होता है बीटा फंक्शन ही है, लेकिन m की जगह n है, इसलिए किसके बराबर हो जाएगा, बीटा एन एम के बराबर हो जाएगा। यानी हम वैल्यू लेके चले थे बीटा एम एन, उसमें एक छोटा सा प्रतिस्थापन अपन ने किया और वो बराबर आ गया किसके, बीटा एन एम के। यानी बीटा एम एन इक्वल होता है किसके, बीटा एन एम के। क्लियर, सिंपली एकदम आसानी से अपने को दिख रहा था, वन माइनस एक्स नहीं होना चाहिए, यहाँ पे क्या होना चाहिए, एक्स होना चाहिए, तो एक्स की जगह अपन ने क्या कर दिया, वन माइनस एक्स को पूरे को ही अपन ने किसमें चेंज कर दिया, वाई में बदल दिया। क्लियर, बहुत ही सिंपल सा रिजल्ट, एक प्रॉपर्टी अपन ने यहाँ पे प्रूव कर दी कि बीटा एम एन बराबर होता है किसके, बीटा एन एम के। नेक्स्ट अगली प्रॉपर्टी पे चलते हैं, एक छोटी सी प्रॉपर्टी और उसके बारे में अपने पढ़ते हैं, ठीक है। जो इसकी सेकंड प्रॉपर्टी है वो अपने को एक और रिजल्ट देती है, लेकिन उसमें क्या है, वो हमें अनंत समाकल के रूप में बीटा फंक्शन का वैल्यू देती है, इनफाइनाइट इंटीग्रल की फॉर्म में। अब इनफाइनाइट इंटीग्रल क्या होता है, इनफाइनाइट इंटीग्रल होता है बेटा लोअर लिमिट या अपर लिमिट आपको इनफाइनाइट मिले, ठीक है, या दोनों इनफाइनाइट मिले, ऐसा कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे अपने को एक चीज ध्यान रखनी है कि यहाँ पे जो आपके इनफाइनाइट इंटीग्रल जो होगा वो अपने पास सेकंड रिजल्ट जीरो से इन्फिनिटी, जीरो टू इन्फिनिटी एक्स की power m minus one, one plus x की power m plus n d x, ये भी बराबर होता है किसके, बीटा एम एन के, ये ऐसा बोलता है, ठीक है। ये जो प्रॉपर्टी है वो अपने को ये कहती है कि बीटा एम एन का एक और वैल्यू भी होता है और वो वैल्यू किसके इक्वल आता है, infinite integral zero to infinity x की power m minus one, one plus x की पावर एम प्लस एन के बराबर होता है। क्लियर। अब इसमें थोड़ा सा आपको पिछले में क्या सिंपली अपने को दिख रहा था, आसानी से अपने को दिख रहा था कि अपने को प्रतिस्थापन क्या करना, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अपने को सोचना पड़ेगा, थोड़ा ज्यादा अपने को क्या है उस पर ध्यान लगाना पड़ेगा कि अब की बार प्रतिस्थापन क्या करें, क्योंकि हम जो रिजल्ट जानते हैं बीटा एम एन का वो ऐसा नहीं है, इस फॉर्म का नहीं है, ठीक है। हम जो रिजल्ट जानते हैं बीटा एम एन का वो ये है, हम ये जानते हैं कि बीटा एम एन बराबर होता है जीरो से वन एक्स की power m minus one, one minus x की power n minus one d x, ये रिजल्ट होता है, ठीक है। अब लिमिट क्या आनी चाहिए, जीरो टू इन्फिनिटी आनी चाहिए, लेकिन यहां तो जीरो टू वन है, x की पावर m माइनस वन, ठीक है, लेकिन वन माइनस एक्स की पावर n माइनस वन है, वहां पे क्या होनी चाहिए, पावर अपने पास वन प्लस एक्स आना चाहिए।
ठीक है, वहां पे क्या आना चाहिए, वन प्लस एक्स आना चाहिए, और साथ ही साथ पावर जो है वो क्या हो जाए, m प्लस एन हो जाए। तो अपने पहले सिर्फ इसके बारे में सोचते हैं कि यहाँ पे प्लस कैसे बनाया जाए, वेरिएबल को प्लस किस तरह से हम बना सकते हैं, वन प्लस की फॉर्म में अपने उसको किस तरह से अपने ला सकते हैं हर के अंदर, ठीक है। तो वो अपने को सबसे पहले उसी चीज के बारे में सोचना है कि हम इसको वन प्लस कैसे बनाएं। और वन प्लस का तरीका एक ही है कि x की जगह अपने वन प्लस में रखें, अपने वन प्लस एक्स रखें x की जगह। नया वेरिएबल लाएंगे तो x की जगह अपने इतना तो पता लग रहा है कि प्रतिस्थापन तो अपने को कुछ ऐसा करना पड़ेगा, वन प्लस वाई, यानी नया वेरिएबल तो नया लेना पड़ेगा ना, तो हर में क्या होना चाहिए, वन प्लस वाई होना चाहिए। अब देखो अगर आप यहाँ पे सीधा वन रख देते हो, अगर आपने यहाँ पे वन रख दिया तो फिर आपको क्या मिलेगा, अगर आप सिंपली वन रख देते हो, देखो थोड़ी दिक्कत आएगी फिर, अगर आपने वन रख दिया तो फिर आपको ये मिला रिजल्ट, ये रिजल्ट मिलते ही आपके पास क्या आएगा, यहाँ पे आएगा one plus y minus one upon one plus y, ये कैंसिल हो गया, y की power y upon one plus y देगा रिजल्ट ये, ठीक है। ये क्या देगा आपको, y upon one plus y, ठीक है, वन प्लस वाई हर में आ गया, लेकिन y की पावर n माइनस वन हो जाएगी, ठीक है। ऊपर अंश में आपके पास जो पावर आ जाएगी वो आ जाएगी y की पावर n माइनस वन। यहाँ भी तो ये रखना पड़ेगा ना फिर आपको, यहाँ भी ये पावर आपको रखनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ भी आप ये पावर रखोगे तो आपके पास यहाँ वैल्यू क्या आएगी, यहाँ वैल्यू आएगी m माइनस वन, यहाँ वैल्यू आपको क्या मिलेगी, m माइनस वन मिलेगी। और ऊपर आपके पास जो वैल्यू आ रही थी y की पावर n माइनस वन, तो y ऊपर m माइनस वन चाहिए अपने को, ठीक है, y ऊपर अपने को क्या चाहिए, m माइनस वन चाहिए। वो दिक्कत आ रही है, m माइनस वन नहीं बन रहा है। अब m माइनस वन बनने के लिए अपने को क्या चाहिए, m माइनस वन अपने को इससे तो मिलेगा ही नहीं ऊपर। अब m माइनस वन जो है वो प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना होगा, ऊपर भी अपने को इसमें प्रतिस्थापन जो हम कर रहे हैं उसको one upon one plus y ना लेकर के हमें क्या लेना होगा, y upon one plus y हमें लेना होगा, ठीक है। तो प्रतिस्थापन अपना फिक्स हो गया कि x is equal to y upon one plus y अपने को रखना होगा। तो यहाँ पे बेटा आप सबसे पहले ये लिखोगे we know that, आप जो रिजल्ट जानते हो आप उसी का यूज कर सकते हो। We know that beta m n equal to zero to one x की power m minus one, one minus x की power n minus one d x. अब अपने वो प्रतिस्थापन रखेंगे, ठीक है। Put x is equal to y upon one plus y, तो लिमिट देखो चेंज होगी, लिमिट बदलेगी, देखना कैसे बदलेगी। जीरो रखो, x का मान जीरो, जीरो रखते इधर आएगा y का वैल्यू क्या आ गया, जीरो आ गया। x का मान वन रखो, वन रखते ही आपको क्या मिलेगा, वन रखते ही one plus y equal to y, यानी y से y कैंसिल हो गया।
वन बराबर जीरो पॉसिबल नहीं है, इन परिभाषित नहीं हो सकता, परिभाषित नहीं, इसका मतलब वो क्या होता है, इन्फिनिटी होता है, जो उसको परिभाषित ना किया जा सके। तो यहाँ पे हमारे पास लिमिट जो है वो क्या हो जाएगी, जीरो टू इन्फिनिटी हो जाएगी, ठीक है। लिमिट वाला काम तो हो गया सही से, लिमिट हो गई जीरो टू इन्फिनिटी, क्लियर। अब देखिए x की जगह अपने को ये रखना है, तो x की जगह रखोगे y की power m minus one upon one plus y की पावर m माइनस वन, फिर यहां भी रखोगे one minus y upon one plus y और इसकी पावर n माइनस वन बचा dx, इसका डिफरेंशिएशन कर दो, dx का वैल्यू निकालते हैं u अपॉन v से, वन प्लस y का whole square, one plus y as it is, y का वन होगा minus y as it is, one plus y का क्या होगा, वन होगा बेटा, y से y तो कैंसिल हो गया, ठीक है, ये सॉरी y से y कैंसिल हो गया, क्या बचा one upon one plus y का स्क्वायर और dy, ये वैल्यू आ गई अपने पास। अब देखो आगे अपने इसको सोल्व करते हैं, आगे इसको सोल्व करेंगे तो जीरो टू इन्फिनिटी y की power m minus one upon one plus y की पावर m माइनस वन, और यहाँ से अपन ने इसको सोल्व किया था पहले, one plus y minus y cancel हो जाएगा, यहाँ से अपने को मिलेगा one upon one plus y की पावर n माइनस वन, क्योंकि ऊपर वन होगा, इनटू में one upon one plus y की पावर टू डी वाई। अब देखो ये क्या बन गया, m minus one power n minus one और two power minus one minus one two है, क्या कैंसिल आउट हुआ। रिजल्ट के रूप में अपने को लास्ट वही मिला जिसकी हमें जरूरत थी। किसकी जरूरत थी, जीरो से इन्फिनिटी y की power m minus one, one plus y की power m plus n d y, यही हमें प्रूव करना था। थोड़ा सा आपको ये सब्स्टिट्यूशन है जो प्रतिस्थापन है, इसके बारे में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। और अब बेटा आप यहाँ पे आपका क्वेश्चन हो सकता है सर इसमें तो y है इसमें x है, तो x की फॉर्म में भी उसको चेंज कर सकते हैं, y रिप्लेस कर दो, put y is equal to x, क्या फर्क पड़ेगा, y is equal to x रखोगे ना तो लिमिट चेंज होगी, y का मान अगर जीरो तो x का मान भी जीरो, y का मान इन्फिनिटी तो x का मान भी इन्फिनिटी, dy की जगह आपका क्या आ जाएगा, dx आ जाएगा, जहां y है वहां x आ जाएगा, तो ये बन जाएगा y is equal to x या x is equal to y रखोगे कोई दिक्कत नहीं है, वेरिएबल तो चेंज कर रहे हैं, बीटा एम एन या बीटा एन एम का वैल्यू थोड़ी ना बदल रहे हैं अपने, सिर्फ वेरिएबल चेंज कर रहे हैं, बस इस प्रतिस्थापन को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना। ये सेकंड प्रॉपर्टी, दो प्रॉपर्टी अपने पढ़ चुके। पहली क्या थी, beta m n equal to beta N m के बराबर होता है। दूसरी बीटा एम एन का मान देती है किसके रूप में, अनंत समाकल के रूप में, जीरो से इन्फिनिटी x की power m minus one upon one plus x की पावर m प्लस एन, ठीक है, क्लियर। चलिए थर्ड प्रॉपर्टी के बारे में अपने पढ़ते हैं। अगली प्रॉपर्टी जो है वो देखिए अपने प्रूव करते हैं। तीसरी प्रॉपर्टी क्या कहती है, थर्ड प्रॉपर्टी।
देखिए थर्ड प्रॉपर्टी जो है वो कहती है बीटा एम एन का वैल्यू ये भी होता है टू, जीरो से pi by two sine two m minus one theta cos two n minus one theta d theta, ये भी होता है, ये कहता है। कोई बात नहीं, ये भी हम प्रूव करेंगे, लेकिन कैसे, उसी से जो हम जानते हैं। क्या जानते हैं हम? हम ये जानते हैं कि बीटा एम एन बराबर होता है किसके, जीरो से वन एक्स की power m minus one, one minus x की power n minus one d x. X की पावर एम माइनस वन, यहाँ पे क्या आ रहा है बेटा, एक्स की पावर, साइन की power two m minus one, यानी हमें एक्स की जगह साइन स्क्वायर थीटा रखना पड़ेगा, तभी टू एम माइनस टू आएगा। वो माइनस टू वो आप जैसे ही डी एक्स का मान लिखोगे कैंसिल आउट हो जाएगा। वेरी सिंपल। क्या रखना है अपने को, x is equal to sine square theta put करना है अपने। लिमिट चेक करते हैं पहले, क्योंकि डेफिनेट इंटीग्रल है, लिमिट बदलेगा। क्या बदलेगा, जीरो, एक्स की जगह जीरो रखो, साइन जीरो जीरो होता है, वन रखो बेटा, किसका वैल्यू होता है पाई बाई टू का, लिमिट हो गया हमारे पास क्या, पाई बाई टू। एक्स की जगह हम क्या रख रहे हैं बेटा, साइन स्क्वायर थीटा, तो sine two m minus two theta हो जाएगा, ठीक है, टू रखोगे ना, two m minus two theta और one minus sine square theta power कितनी हो जाएगी, N minus one. D x की जगह क्या आएगा, डी एक्स की जगह आएगा two sine theta and cos theta d theta, ठीक है, क्या आएगा two sine theta cos theta d theta. सारी प्रॉब्लम आपकी सोल्व हो गई। टू मिल गया बाहर, जीरो से पाई बाई टू आ गया, साइन की power two m minus two, ये एक पावर रहा, प्लस वन करते ही क्या आ जाएगा, sine two m minus one theta. ये one minus sine square theta क्या होता है, cos square theta, cos square theta, ऊपर power two n minus one, cos square two n minus two, ये रहा, एक पावर कैंसिल आउट होके क्या बनेगा, cos two n minus one theta d theta. ये थर्ड प्रॉपर्टी जो आपको याद रखनी है। तो आज अपने तीनों प्रॉपर्टी के बारे में और बीटा फंक्शन की डेफिनेशन के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो इस पार्ट के अंदर आज अपने इतना ही पढ़ेंगे, अपने क्या चर्चा की उसके बारे में अपने जल्दी से बात करते हैं। अगले वीडियो के अंदर अपने गामा फंक्शन की डेफिनेशन और बीटा और गामा फंक्शन के बीच में रिलेशन और इन जो डेफिनेट इंटीग्रल आते हैं इनकी वैल्यू कैसे ज्ञात की जाएगी बीटा और गामा फंक्शन के रिलेशन की सहायता से, वो सारी बातें पढ़ेंगे अपने। लेकिन अगले वीडियो के अंदर आज अपन ने क्या-क्या पढ़ा जल्दी से सभी बातों को फिर से अपने एक बार रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले अपन ने क्या पढ़ी, बीटा फंक्शन की डेफिनेशन। क्या थी डेफिनेशन?
डेफिनेशन था बीटा फंक्शन का। सबसे पहले अपने डेफिनेशन पढ़ी, अपन ने कहा m और n के धनात्मक मानों के लिए, यानी m और n धनात्मक पूर्णांक हो तो एक निश्चित समाकलन, निश्चित समाकलन जीरो से वन x की पावर m माइनस वन और वन माइनस एक्स की power n minus one d x, ये बराबर होता है बीटा फंक्शन के, और इसको क्या लिखा जाता है, बीटा एम एन लिखा जाता है। उसके बाद अपन ने तीन प्रॉपर्टी पढ़ी। फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास क्या थी, बीटा एम एन बराबर होता है किसके, बीटा एन एम के। सेकंड अपन ने ये पढ़ा कि beta M N, sorry, beta M N को हम क्या लिख सकते हैं, जीरो से इंफिनिटी, जीरो से इंफिनिटी x की power m minus one upon one plus x की power m plus n d x, ये भी लिखा जा सकता है। थर्ड अपन ने ये पढ़ा बीटा एम एन का वैल्यू टू, जीरो से pi by two sine two m minus one theta and cos two n minus one theta d theta हो सकता है। आज के इस पार्ट में अपन ने इतना ही पढ़ा। ये सारी चीजें आप रिवाइज कीजिएगा, पढ़ बहुत अच्छे से आप अपने नोट्स तैयार कीजिएगा। अगले पार्ट में अपने गामा फंक्शन और बीटा और गामा फंक्शन के बीच में रिलेशन के बारे में पढ़ेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। आपको रोज इसी तरह से आपके जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ऐसे वीडियो मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप बीएससी बीएड या बीएससी का पूरा कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो आप जो नीचे आपको नंबर दिख रहे हैं उन पे कॉल कीजिए, या आपको प्ले स्टोर पे जाइए, GUGAN JANGIR maths लिखिए, वहां पे आप ऐप डाउनलोड कीजिए, उसके थ्रू आप कोर्स परचेज कर सकते हैं। उसके बाद अपनी स्टडी को रेगुलर रख सकते हैं। किसी भी तरह की परेशानी के लिए आप ये जो कॉन्टैक्ट नंबर दिख रहा है इन पे व्हाट्सअप कीजिए, और अगर व्हाट्सएप के थ्रू आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो फिर उसके बाद आपको कॉल किया जाएगा और आपकी प्रॉब्लम को सोल्व किया जाएगा। अगर आपको परचेज कोर्स के बाद किसी तरह की दिक्कत आती है कंटेंट को समझने में, तो उसके लिए आपको रेगुलर क्लासेस भी दी जाएंगी, जो कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग क्लासें होंगी। आपकी प्रॉब्लम को लिया जाएगा और जब एक दिन डिसाइड करके आपकी प्रॉब्लम को सोल्व किया जाएगा। विशेष तौर से आपकी जो स्टडी है उसको ध्यान में रखते हुए ये सारा कुछ आपको मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।